नमस्ते, मेरा नाम अंशुल है और आप देख रहे हैं NBT ऑनलाइन। इस वक्त इंडियन क्रिकेट टीम अपने होम सीजन में व्यस्त है। बांग्लादेश के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज जारी है। इसके पहले टेस्ट सीरीज में भारत ने बांग्लादेश का सुपड़ा साफ किया था और सोलह तारीख से न्यूजीलैंड के खिलाफ भी टेस्ट सीरीज का आगाज हो रहा है। इसके बाद साल का अंत होगा Australia के खिलाफ उसी के घर में जाकर border gavaskar trophy से। ये सीरीज भारत के लिए वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल के लिहाज से बेहद अहम है और जो मैं खबर आपको बता रहा हूं वो खबर भारत के इसी Australia दौरे से जुड़ी हुई है। खबर ये है कि भारत के कप्तान रोहित शर्मा इस पांच टेस्ट मैच की border gavaskar trophy के शुरुआती कुछ मैच मिस कर सकते हैं। खबर है कि पहला या दूसरा दोनों में से कोई एक मैच रोहित शर्मा नहीं खेलेंगे। रोहित शर्मा क्यों नहीं खेलेंगे, ये मैच कब होंगे और रोहित शर्मा का रिप्लेसमेंट कौन होगा, इससे इंडियन टीम के सामने क्या-क्या चैलेंजेस होंगे, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तफसील से देखिए रिपोर्ट। दरअसल बाईस नवंबर से पर्थ में पहला टेस्ट मैच होगा और खबर है कि शायद रोहित शर्मा पहला टेस्ट मैच नहीं खेलेंगे। बीसीसीआई को उन्होंने इस बारे में पहले ही जानकारी दे दी है और बीसीसीआई के एक सूत्र से ही ये पूरी बात अब मीडिया में आ रही है। कहा जा रहा है कि कुछ व्यक्तिगत आपातकाल की स्थिति है, कुछ पर्सनल इमरजेंसी है रोहित शर्मा को और हो सकता है कि वो पहला टेस्ट खेले, हो सकता है कि वो शायद दूसरा टेस्ट भी ना खेले। अगर वो काम उनका निपट गया, जो इमरजेंसी है वो पहले ही टल गई, तब हो सकता है कि वो पूरी सीरीज में भारतीय टीम का हिस्सा होंगे। लेकिन फिलहाल यही है खबर कि रोहित शर्मा अपने शुरुआती दो टेस्ट में से कोई एक मैच नहीं खेलेंगे। सैंतीस साल के रोहित शर्मा बांग्लादेश के खिलाफ दोनों घरेलू टेस्ट मैच खेले थे। भारत सोलह अक्टूबर से शुरू होने वाली तीन टेस्ट मैच की सीरीज के लिए न्यूजीलैंड की मेजबानी करेगा। यदि रोहित Australia में एक टेस्ट मैच नहीं खेल पाते हैं तो फॉर्म में चल रहे abhimanyu easwaran उनके कवर हो सकते हैं। वैसे भी abhimanyu easwaran को इंडिया ए का कप्तान बनाया गया है और इंडिया ए की कप्तानी करते हुए उस वक्त वो Australia में ही रहेंगे। तो कमोबेश ये तय माना जा रहा है कि रोहित शर्मा जब नहीं होंगे टीम के साथ में तो बतौर कवर आप abhimanyu easwaran को स्क्वाड के साथ जुड़ा हुआ देख सकते हैं। टेस्ट टीम का कप्तान कौन होगा फिलहाल इस बारे में पता नहीं लग पाया है, क्योंकि बांग्लादेश के खिलाफ हालिया घरेलू सीरीज के दौरान भी रोहित के पास कोई आधिकारिक उपकप्तान नहीं था। इस बारे में जब टीम के असिस्टेंट कोच अभिषेक नायर से बातचीत की गई थी तो उन्होंने कानपुर टेस्ट खत्म होने के बाद ये कहा था कि हमें भूलना नहीं चाहिए कि इस इंडियन स्क्वाड में एक दो नहीं बल्कि तीन तीन I P L के कप्तान हैं और शुभमन गिल हैं इसमें, रोहित शर्मा के साथ साथ इसमें शुभमन गिल हैं, इसमें ऋषभ पंत का नाम है, के एल राहुल भी अपनी टीम की कप्तानी करते हैं। तो अनुभवी खिलाड़ियों की भरमार है और ऐसे कई खिलाड़ी हैं जिनके पास कप्तानी का अच्छा खासा अनुभव है। अब देखना यह होगा कि भारत border gavaskar trophy में कैसा करता है, क्योंकि पिछले बार से इस बार चैलेंजेस थोड़े ज्यादा होंगे। बतौर कप्तान पहली बार रोहित शर्मा कंगारुओं के खिलाफ उन्हीं के घर में लोहा लेंगे। पहले भारत ने ऐतिहासिक जीत हासिल किया border gavaskar trophy में और इस बार की कहानी थोड़ी सी अलग होगी, थोड़ी सी चैलेंजेस। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मुझे यानी अंशुल को दीजिए इजाजत। इसी तरीके की तमाम स्पोर्ट्स कवरेज के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए NBT ऑनलाइन। शुक्रिया।